हेलो फ्रेंड्स, तो आइए बात करते हैं मांगा के चैप्टर 1042 के बारे में, जो कि काफी ज्यादा कमाल का था क्योंकि पूरा चैप्टर बैटल से भरा पड़ा था। तो आइए फिर शुरू करते हैं। शुरुआत करते हैं कवर पेज से, जिसमें हमें दिखाया जाता है कि जो ओवन है अब वो बुक को उठा रहा है और वो होल केक आइलैंड में जो लाइब्रेरी बनी हुई है उसमें जा रहा है। जैसा कि आप लोगों ने पिछले कुछ कवर पेजेस में देखा होगा कि सबसे पहले योंजी और निजी को पकड़ा गया था, उसके बाद पुडिंग ने उन दोनों की मार लगाई और अब उन्हें होल केक आइलैंड की लाइब्रेरी में जाके रख दिया जाएगा, जो कि काफी चिंता की बात है क्योंकि वहां से योंजी और निजी को बचाना काफी मुश्किल होगा और दूसरी चीज वहां से योंजी और निजी का निकल पाना भी बहुत ही ज्यादा मुश्किल होगा। तो अब देखने वाली बात होगी कि ये दोनों कैसे बचते हैं। अब चलते हैं मांगा के ऊपर। तो मांगा जो शुरुआत है वो काफी ज्यादा खतरनाक होती है क्योंकि यहां पर हमें एक्स ड्रेक दिखाया जाता है जो कि अपनी स्वॉर्ड सीपी जीरो के मेंबर के छाती के आर पार कर देता है। ये काफी ज्यादा पावरफुल अटैक था, अटैक मानो या कुछ भी आप मान सकते हो उसे, लेकिन ये काफी ज्यादा डैमेज करता है सीपी जीरो के मेंबर को। वो मुंह से खून फेंक देता है और ये साफ दिख रहा होता है कि उसको काफी ज्यादा भारी भरकम डैमेज हुआ है। जिसके बाद सीपी जीरो का मेंबर ड्रेक से बोलता है कि तुमने ऐसा क्यों किया, तो ड्रेक उसे बताता है कि यह मेरा न्याय करने का तरीका है। जिसके बाद जो सीपी जीरो का मेंबर होता है वो अपने आप को पहले स्वॉर्ड से बाहर निकालता है और इसके बाद अपनी फिंगर पिस्टल से एक्स ड्रेक को धर लेता है। जिसके बाद मेरे ख्याल से लगभग लगभग एक्स ड्रेक का काम खत्म हो चुका है। थोड़ी सी बात कर लेते हैं एक्स ड्रेक के बारे में। मेरा पर्सनली मानना है कि एक्स ड्रेक पता नहीं क्यों मुझे अंडररेटेड लगता है। मतलब कि जिस हिसाब से हमें इसे साबोडी में दिखाया गया था वहां पर यह काफी ज्यादा तगड़ा लग रहा था, पावरफुल लग रहा था और लग रहा था कि एक लंबी पारी खेलेगा, लेकिन वानो में आते आते पता नहीं क्यों इसे काफी ढीला ढाला बना दिया। इसके बाद जब सीपी जीरो से सबसे पहली बार इसका सामना हो रहा था, जब हमें दिखाया गया था, तो वहां पर मुझे उम्मीद थी कि एक्स ड्रेक यहां पर थोड़ा सा चमकेगा, लेकिन उसके बावजूद वहां पर भी इसे एकदम से डल सा ही दिखा दिया, उसकी मार लगवा दी गई। और यहां पे भी एक्स ड्रेक खैर अच्छा किया है, लेकिन मेरे ख्याल से एक्स ड्रेक यहां पर और भी ज्यादा अच्छा कर सकता था। खैर छोड़िए, आगे बढ़ते हैं। इसके बाद हमें वानो के लोग दिखाए जाते हैं, जहां पर हम देख सकते हैं कि जो फेस्टिवल है वो अपने अंत के करीब है। तो यहां पर अब जो लोग हैं वो लांटेन्स में अपनी जो विशेष हैं वो लिखना शुरू कर रहे हैं। इसके बाद हमें लूफी दिखाया जाता है जो कि अपनी स्नेक मैन फॉर्म में है और वो काइडो को ढंग से धो रहा है। इतना ज्यादा अच्छे से धो रहा है कि काइडो को समझ नहीं आ रहा है कि इतने सारे घूंसे मुझे पड़ कैसे रहे हैं। और यहां पर दूसरी चीज जो काइडो बोलता है कि यार रबर इतना डैमेज नहीं करती है।
इसके बाद काइडो बोलता है कि भाई इसे बंद कर, मुझे दर्द हो रहा है। काइडो लूफी से दोबारा बोलता है अपना अटैक बंद कर। लूफी बोलता है तुम अभी भी नशे में हो क्या? इसके बाद काइडो बोलता है कहीं तुम्हें ऐसा तो नहीं लगता कि तुम बस एकमात्र ऐसे इंसान हो जो कि फ्यूचर देख सकते हो। अब काइडो अपनी ड्रैगन फॉर्म में आता है, वो लूफी के अटैक से बचता है और वो लूफी को अपने जबड़े में दबा लेता है। जब वो लूफी को अपने जबड़े में दबाता है तो लूफी को अच्छा खासा डैमेज होता है। इसके बाद ड्रैगन जो होता है वो ऊपर उड़ता है। काइडो जब ऊपर जाता है तो लूफी को ऊपर ले जाके छोड़ देता है। इसके बाद काइडो यूज करता है ब्लास्ट ब्रीद, जो कि काफी ज्यादा भारी भरकम अटैक है और ये लूफी को पड़ता है, जिस वजह से लूफी ओनिगाशिमा से नीचे गिरने वाला होता है। लेकिन यहां पर लूफी बाउंस मैन का यूज करता है और वो फिर दोबारा ओनिगाशिमा में वापस आ जाता है। काइडो बोलता है वापस आ गए। लूफी बोलता है ये मेरा आखिरी गियर है, तो मैं टाइम बर्बाद नहीं कर सकता हूं और मैं ना ही हार सकता हूं, क्योंकि अगर मैंने वानो को तुम्हारे हवाले छोड़ दिया तो यहां के लोग भूख से बिलखते रहेंगे। इसके बाद लूफी यूज करता है Gomu Gomu no supreme Kong gun और ये अटैक काइडो को पड़ता है और काइडो को डैमेज भी होता है, लेकिन ये बहुत भयंकर मॉन्स्टर है। काइडो दोबारा खड़ा होता है और वो यूज करता है रोरिंग थंडर बागुआ और ये अटैक जब लूफी को पड़ता है तो लूफी की हालत खराब हो जाती है, लेकिन अभी लूफी भी नहीं आ रहा होता है। लूफी अब अपना आखिरी अटैक करता है और इस अटैक पे लिखा होता है करो या मरो। लूफी जब इस अटैक को यूज करेगा और जब ये अटैक काइडो को पड़ेगा तो अगर काइडो हार गया तो यहां पर लूफी जीत जाएगा, लेकिन अगर काइडो इस अटैक को झेल गया तो यहां पर लूफी हार जाएगा। तो अब लूफी अपने अटैक का यूज करता है गोमू गोमू नो सुप्रीम ही वो बोल पाता है कि सीपी जीरो का मेंबर बीच में आ जाता है और वो आयरन बॉडी नाम की टेक्निक का यूज करता है, जिसके बाद यहां पर जो लूफी का अटैक है वो रुक जाता है और यहां पर काइडो को अटैक करने का मौका मिल जाता है। तो यहां पर काइडो अपना रोरिंग थंडर बागुआ अटैक लूफी के ऊपर रख देता है। लेकिन यहां पर जो नोटिस करने वाली बात है कि जो काइडो ने अटैक किया है वो अटैक लूफी को एकदम परफेक्ट तरीके से पड़ा है। देखिए लूफी मेन कैरेक्टर है तो शायद ये दोबारा खड़ा हो सकता है, लेकिन अगर जिस हिसाब से ये अटैक हुआ है उस हिसाब से मेरे ख्याल से तो लूफी को शायद खड़ा नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये अटैक बहुत ही भयंकर तरीके से और सटीक तरीके से पड़ा है। लेकिन मैं फिर दोबारा बोलूंगा कि ये मेन कैरेक्टर है तो खड़े होने के चांसेस ज्यादा हैं। इसके बाद।
जब काइडो इस अटैक को करता है तो उसे याद आ जाता है वो समय जब वो ओडिन से लड़ रहा होता है। उस टाइम भी यही होता है कि जब काइडो और ओडिन लड़ रहे होते हैं तो वो बुढ़िया मैदान में आ जाती है और वो करती क्या है कि वो ऐसे दिखाती है जैसे मोमो को उसने बंदी बना लिया है और अगर ओडिन काइडो को हराता है तो वो मोमो को मार देगी। तो इस बार भी कुछ ऐसा ही होता है, मतलब कुछ वैसा नहीं होता है लेकिन कुछ अलग तरीके का होता है कि फिर दोबारा यहां पर जो लूफी का ध्यान है वो चला जाता है सीपी जीरो के मेंबर के ऊपर और यहां पर काइडो को हमला करने का मौका मिल जाता है। तो ये देखा जाए तो ये काफी बुरी बात है, अब सीपी जीरो के मेंबर को बीच में नहीं आना चाहिए था। अब यहां पर जो देखने वाली बात है कि जब ओडिन और काइडो की बैटल चल रही थी और बुढ़िया जब बीच में आई थी तो बाद में काइडो ने उस बुढ़िया को जान से मार दिया था। तो अब यहां पर देखने वाली बात यह होगी क्या काइडो इस बार सीपी जीरो के मेंबर को जान से मार देगा, क्योंकि अगर ये मार देगा तो भाई मुझे तो बहुत ज्यादा सुकून मिलने वाला है, क्योंकि इतनी बेहतरीन बैटल चल रही थी और ये पता नहीं कहां से बीच में टपक पड़ा। अगर इसे काइडो मार देता है तो भाई मजा आ जाएगा, क्योंकि मैं पर्सनली चाहता हूं कि इसे मारा जाए। अभी तक मैंने कभी नहीं सोचा कि सीपी जीरो के मेंबर को मारा जाए, लेकिन पहली बार मैं कहता हूं कि काइडो एक भला काम कर दे कि सीपी जीरो का जो मेंबर है इसे मार दे। यहीं पर चैप्टर खत्म हो जाता है। मैं फिर दोबारा बोलूंगा, चैप्टर काफी ज्यादा मजेदार था और मुझे यह भी पता है कि मैं लेट हूं, इसके लिए मैं आपसे माफी मांगता हूं। मिलता हूं अगली वीडियो में, जब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, कोरोना से सावधान, गुड बाय।